आज की वीडियो का टॉपिक है ऐसे प्लांट के बारे में जो हमें गर्मियों की तेज़ धूप में फ्लावर तो देते ही हैं। हमारे गार्डन में जिनकी पत्तियाँ हमेशा ग्रीन ग्रीन रहती हैं, यानी पूरे ही साल हरे भरे रहते हैं, उनके नाम बताऊँगी और मैंने टेरिस पे आज क्या क्या किया वो भी बताऊँगी। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो मेरा जो सबसे पहला प्लांट है ये है रोज़ प्लांट। रोज़ प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो गर्मी की तेज़ धूप में आराम से हमारे गार्डन में बना रहता है। ये हमें फ्लावरिंग भी देता है। ये मेरा देसी गुलाब है, इस पर कलियाँ आ गई हैं और फ्लावर भी शुरू हो गए हैं। ये वाला जो प्लांट है ये चार पाँच घंटे की धूप सहन कर लेता है। गर्मी की तेज़ धूप में इसको दोनों टाइम पानी देना होता है। खाद आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्लांट को भी आप अपने गर्मी के मौसम में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। गर्मी की तेज़ धूप में चलने वाला सेकंड प्लांट है ये गुड़हल। ये वेरीगेटेड वैरायटी है, मैंने कटिंग से ही लगाया था। इसमें छोटे छोटे ऐसे रेड फ्लावर आते हैं। तो देसी वैरायटी भी आती है, आप कोई भी गुड़हल लाकर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं जो गर्मी की तेज़ धूप में चल जाते हैं। चार पाँच घंटे की धूप सहन कर लेता है और परमानेंट ही होता है। थर्ड प्लांट है ये यूफोरबिया मिली। ये वाला प्लांट भी मैंने कटिंग से ही लगाया था। इसके जो फ्लावर हैं वो महीनों तक ऐसे के ऐसे खिले रहते हैं। इसमें बहुत सारे कलर आते हैं, वाइट में भी आता है, पिंक में भी, डार्क पिंक में भी आता है। तो ये वाला ऐसा प्लांट है जो गर्मी की तेज़ धूप भी सहन कर लेता है। और यूफोरबिया मिली तो ऐसा प्लांट है, ये सर्दियों में भी हमें बहुत सारे फ्लावर देता है और कटिंग से तो इजीली लग जाता है, परमानेंट प्लांट है। अगर आपको कहीं छोटी सी कटिंग मिल जाती है तो आप इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। अभी का जो मौसम है वो भी कटिंग लगाने का बेस्ट मौसम है। तो ये वाला जो प्लांट है इसको भी आप नर्सरी से साठ या सत्तर रुपये में लाकर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और गर्मियों में फ्लावर ले सकते हैं। गर्मी की तेज़ धूप में फ्लावरिंग देने वाला ये मैक्सिकन पिटूनिया भी परमानेंट प्लांट होता है और इसके जो फ्लावर हैं वो बेल की तरह होते हैं। ये मेरे पास दो कलर हैं, एक ये थोड़ा पर्पल है, एक पिंक है और इसको कटिंग से लगाना तो बिल्कुल ही इजी है। इसको आप शीड से भी लगा सकते हैं। तो गर्मियों में इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। ये वाला प्लांट मैंने कटिंग से ही तैयार किया है और इसमें देखो अभी फ्लावरिंग शुरू हो गई है। तो ये परमानेंट प्लांट होता है, इसको आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। ढेरों फ्लावर हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट प्लांट है ये पर्पल हार्ट। पर्पल हार्ट भी फ्लावरिंग वाला प्लांट है। इस पर पिंक कलर के छोटे छोटे फ्लावर आते हैं और इसकी जो पत्तियां हैं वो भी ऐसे ही पर्पल कलर की बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। तो गार्डन में ये वाला प्लांट तो ज़रूर ही ऐड होना चाहिए। इसकी यही खासियत है कि ये धूप में चलता है, तीन चार घंटे की धूप आराम से सहन कर लेता है और गर्मी की जो तेज़ धूप होती है उसमें भी आप इसको रख सकते हैं। बट पानी का सुबह शाम ध्यान रखना होता है। बाकी सर्दियों में तो इसको पानी कम ज़रूरत होती है, बाकी गर्मियों में इसको पानी देना होता है।
नेक्स्ट प्लांट है ये फाइकस। फाइकस तो ऐसा प्लांट है जो हमारे गार्डन को हमेशा ही हरा बना रहता है। इसकी जो पत्तियाँ हैं वो ऐसे ही पूरे ही साल ग्रीन ग्रीन रहती हैं और सर्दियों में इसकी जो पत्तियाँ हैं वो कभी भी पीली नहीं होती। तो ये परमानेंट प्लांट होता है और गर्मी की तेज़ धूप में यानी तीन चार घंटे की धूप में ये आराम से हमारे गार्डन में चल जाता है। और इसको आप कोई भी शेप दे सकते हैं। तो ये आपको नर्सरी से सत्तर या अस्सी रुपये में मिल जाता है। परमानेंट प्लांट होता है और हमारे गार्डन में ग्रीनरी ऐड करता है। तो तेज़ धूप के लिए ये बेस्ट प्लांट है। नेक्स्ट प्लांट है ये टिकोमा। टिकोमा को भी आप अभी गर्मी में ऐड कर सकते हैं। ये नर्सरी से आपको सस्ता ही मिल जाता है। तो एक ये वाला तो मैंने अस्सी रुपये का लिया था और एक मेरे पास येलो है, वो मैं नर्सरी से लेके आई थी। वो अभी छोटा सा ही है, उसको रिपोर्ट किया था। तो ये वाला प्लांट भी परमानेंट होता है, गर्मी के तेज़ धूप में हमें फ्लावरिंग देता है और हमारे गार्डन में अलग ही लुक क्रिएट करता है। इसके भी जो फ्लावर हैं वो बेल की तरह ही होते हैं। इसमें और भी कलर आते हैं, आप कोई भी कलर लाकर अभी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। गर्मी का मौसम आ चुका है। नेक्स्ट प्लांट है ये चांदनी का। इसमें वाइट कलर के ऐसे फ्लावर आते हैं, तो इसको आप गमले में लगा सकते हैं और ये तो बीस या तीस रुपए का आपको नर्सरी से मिल जाता है। इसमें अभी देखो कलियां आनी शुरू हो गई हैं और फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। तो ये भी परमानेंट प्लांट होता है, इसको भी आप अभी गर्मी के मौसम में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और ज़मीन में ये वाला प्लांट लगा हो तो बहुत सारे हमें फ्लावर देता है। तो इसको भी अभी गर्मी के लिए तेज़ धूप में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है ये विनका। विनका यानी सदाबहार। इसको तो कौन नहीं जानता होगा, ये तो परमानेंट प्लांट है ही। कटिंग से, शीड से अपने आप ही बनने वाला प्लांट है। और छोटी-छोटी बोटल्स में भी इसको लगा सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर में इसको आप ला सकते हैं। और नर्सरी पे तो ये आपको दस या बीस रुपए में छोटे-छोटे सैम्पलिंग या प्लांट मिल जाते हैं। तो ये भी हमें पूरे ही साल गर्मियों में हमें ढेरों फ्लावर देता है और इसको तेज़ धूप में हम रख सकते हैं। बस पानी का थोड़ा ध्यान रखना होता है, हमें दोनों टाइम इसमें पानी देना होता है। अगर हम इसमें पानी नहीं देंगे तो इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी सूख सी जाती हैं। नेक्स्ट प्लांट है ये अपना जेड। तो जेड भी आप चार पाँच घंटे की धूप में रख सकते हैं। ये भी परमानेंट प्लांट होता है, कटिंग से इजीली लग जाता है और इसको आप इंडोर में भी रख सकते हैं। बट इंडोर में रखें तो एक दो घंटे की आपको धूप लगानी होती है। और वैसे तो मैंने ये टेरेस पे रखे हुए हैं और मेरे दो साल से ऐसे के ऐसे बने हुए होते हैं। मैं इनको पूरे फुल सनलाइट में रखती हूँ तो इनको कुछ नहीं होता, ना तो इनकी पत्तियाँ मुरझाती हैं, ना ही पीली पड़ती हैं और ना ही ये प्लांट ख़राब हुआ है। और एक से मैंने बहुत सारे प्लांट बना लिए, यानी कटिंग से ग्रो कर कर के मैंने अलग-अलग जगह रख दिए, अलग-अलग पॉट में लगा लिए। फिर नेक्स्ट प्लांट है ये हार सिंगार। तो हार सिंगार को भी अभी आप मार्च अप्रैल में नर्सरी से ला सकते हैं। गर्मियों के लिए ये भी बेस्ट प्लांट है।
और इसके जो फ्लावर हैं वो सितंबर अक्टूबर में आते हैं। बट जैसे ही मानसून सीजन आएगा, ये वाला जो प्लांट है इसकी जो पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल ही ग्रीन हो जाएंगी और पूरा ये घना हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट है ये अपराजिता। अपराजिता को भी आप अभी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये भी गर्मियों की धूप में चल जाता है, यानी तीन चार घंटे की धूप तो ये भी सहन कर लेता है। और इसमें भी बहुत प्यारे फ्लावर आते हैं और इसके जो पत्ते हैं वो बिल्कुल ही ग्रीन ग्रीन हो जाते हैं और हमारे गार्डन में अलग ही लुक क्रिएट करते हैं। ये भी अलग अलग कलर में अपराजिता आता है। नेक्स्ट प्लांट है ये अल्टरनेथरा यानी हैज प्लांट। ये भी तीन चार घंटे की धूप सहन कर लेता है, तो इसको भी अपने गार्डन में आप ऐड कर सकते हैं। इसको हैज प्लांट भी बोलते हैं और ये भी हमेशा ग्रीन ग्रीन बना रहता है। सर्दियों में थोड़ी सी इसकी पत्तियाँ ऐसे रेड हो जाती हैं और अगर ये ज़मीन में लगा हुआ हो ऐसा प्लांट तो ये तेज़ धूप में चल जाता है। और ये बाउंड्री वगैरह बनानी हो गार्डन की तो बहुत ही प्यारा लगता है। और ये रेड पत्ते में आता है, कोई ग्रीन पत्ते में आता है। अब मैं आई थी शाम को छत पे और मेरी वीडियो का जो सबसे प्यारा व्यू है ये वो ये है। ये चिड़िया यहाँ पे बैठी हुई हैं और मैं पानी डालने आई थी। यहाँ पे मैंने दाना रख रखा है, दाना खाती हैं, पानी में नहा लेती हैं, पानी भी पी लेती हैं और यहाँ पे बैठी हुई होती हैं। तो जैसे ही मैंने इनको देखा मेरे को इतना सुकून मिला इनको देख के। तो अभी मैं अपने प्लांट्स को नहलाऊंगी, उनमें पानी डालूंगी, टेरेस भी आपको मैं दिखाऊंगी। तो अब मैं अपने प्लांट्स को पानी दे रही हूँ और इनको नहला भी रही हूँ। काफ़ी दिन हो गए इनको नहलाया नहीं, बारिश में ही ये नहाए थे, चार पाँच दिन हो गए, अभी बारिश आई नहीं। अभी मेरा टेरेस गार्डन देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये जो प्लांट है बिल्कुल खिले खिले ऐसे लग रहे हैं जैसे खुश हो रहे हों और मैं इनको देखकर खुश होती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप मेरा ये जो टेरेस गार्डन है इसमें से अगर आपको कुछ भी अच्छा लगता हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें। और ये मेरा kabad से बना हुआ है बट मेरे को बहुत ही प्यारा लगता है। कम खर्चे में कम बजट में मैंने इसको बनाया है। बस थोड़ी सी मेरी मेहनत थी, मैंने कटिंग से और शीट से प्लांट बना लिए और प्लांटर तो बोटल्स वगैरह को और कोई भी kabad की चीज़ें पड़ी हुई होती हैं उन्हीं से मैं बना लेती हूँ। अभी वीडियो की लास्ट में आपको ये सुंदर सा प्यारा सा व्यू दिखाती हूँ। तो देखो ये सूरज दादा अभी छिपने वाले हैं और मेरे को बहुत ही प्यारा लगा। तो फ्रेंड्स अब मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye friends, thank you for.